नमस्कार, स्वागत है आपका chunav Aaj Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश के इंदौर से बड़ी खबर इस बार निकल के सामने आई। सूरत और खजुराहो के बाद देश की तीसरी ऐसी सीट इंदौर बन गई जहां से प्रमुख विपक्षी दल यानी कांग्रेस पूरी तरीके से साफ हो गई है। सूरत में कांग्रेस उम्मीदवार ने अपना नामांकन वापस ले लिया था। खजुराहो में कांग्रेस ने सीट इंडिया गठबंधन के तहत सपा को दी थी, वहां पे उस सपा का नामांकन निरस्त हो जाता है। और अब इंदौर में कांग्रेस उम्मीदवार akshay kanti bam ने नामांकन लेकर के कांग्रेस पे ही बम फोड़ दिया, या फिर यूं कह लीजिए कि कांग्रेस अपने ही बम से घायल हो गई है। यह बात इसलिए उठ रही है क्योंकि इंदौर जो कि प्रदेश की एक सबसे बड़ी लोकसभा सीट है, प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है, सपनों का शहर, मिनी मुंबई जिसे कहते हैं, उस इंदौर में जहां पे लगातार भारतीय जनता पार्टी जीतते आ रही है और इस बार भी जीत को लेकर आश्वस्त थी, वहां पे नामांकन वापस लेने की अंतिम तारीख पे कांग्रेस के उम्मीदवार akshay kanti bam अपना नामांकन वापस ले लेते हैं। वो kailashvijayvargiya के साथ इसके बाद भाजपा कार्यालय पहुंच जाते हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरकार ऐसा क्या हो गया akshay kanti bam के सामने कि जो पहले विधानसभा का टिकट मांग रहे थे तब नहीं मिला और जब लोकसभा का टिकट मिला तो उन्होंने ऐन वक्त पे अपना नामांकन वापस ले लिया। वजह क्या रही, कई सारी बातें निकल के सामने आ रही है। आज Chunav Aaj Tak पे हम आपको बताएंगे कि कई ऐसी वजहें थी जिसकी वजह से akshay kanti bam कहीं ना कहीं अपनी हार को लेकर के काफी ज्यादा डरे सहमे हुए थे। दरअसल akshay kanti bam को टिकट दिए जाने से कांग्रेस का ही एक धड़ा लंबे समय से नाराज चल रहा था। डमी कैंडिडेट कांग्रेस ने खड़ा किया था, जो पटेल हैं वहां से, मोती पटेल, वो डमी कैंडिडेट बने कांग्रेस के, लेकिन उनका नामांकन निरस्त हो जाता है। अब ऐसे में कांग्रेस के सामने दुविधा यह है कि जब उनका एक उम्मीदवार जो डमी कैंडिडेट था उसका नामांकन निरस्त हो गया, उनका जो अपना अधिकृत उम्मीदवार था उसने नाम वापस ले लिया, तो कांग्रेस प्रदेश की इस लोकसभा सीट से भी अब साफ हो गई है। यानी मध्य प्रदेश की 29 लोकसभा सीटों में से 2 सीटों पे अब कांग्रेस चुनाव नहीं लड़ रही है। पहले सपा को उसने सीट दी खजुराहो की, और अब इंदौर में कांग्रेस का अधिकृत कोई भी प्रत्याशी नहीं बचा है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार ये जो हमने आपको बात बताई दबाव की, दबाव के अलावा कौन से कारण रहे? देखिए, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि ये एक तरीके से मनोवैज्ञानिक रूप से कांग्रेस पर चोट करने की एक रणनीति थी जिसपे BJP पिछले कुछ समय से काम कर रही थी। akshay kanti bam को टिकट दिए जाने से कांग्रेस के कार्यकर्ता तो नाराज थे ही, उस नाराजगी को भुनाकर akshay kanti bam पर दबाव बनाया गया। उन्हें यह डर दिखाया गया कि यह बगावत उन्हें लोकसभा चुनाव में करारी शिकस्त की ओर ले जाएगी। akshay kanti bam वही हैं जिन्होंने विधानसभा चुनाव के लिए भी टिकट मांगा था इंदौर से, लेकिन तब उन्हें यह कहा गया था कि आप कुछ दिन इंतजार कीजिए, पार्टी आपके बारे में फैसला करेगी। पार्टी ने फैसला किया और akshay kanti bam को लोकसभा का टिकट भी दिया।
akshay kanti bam को टिकट ऐसे समय में मिला जब कांग्रेस का कोई बड़ा चेहरा इंदौर से चुनाव नहीं लड़ना चाह रहा था लोकसभा का, जबकि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी इंदौर से ही आते हैं। लेकिन क्योंकि वो प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी संभाल रहे थे, ऐसे में akshay kanti bam को मौका मिलता है। जो मौका उन्होंने विधानसभा चुनाव में मांगा था वो मौका उन्हें लोकसभा में मिला। वो लगातार चुनाव प्रचार में डटे रहे, वो गए, उन्होंने नामांकन भरा। हालांकि वो बात जरूर है कि उन्होंने नामांकन में आरोप लगाया कि कोई बड़ा नेता जो है उनके नामांकन में नहीं आया, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष तो पहुंचे थे, लेकिन akshay kanti bam का कहना था कि जिस तरीके की इंदौर लोकसभा सीट है बड़े चेहरों को आना चाहिए था, क्योंकि BJP की तरफ से जब शंकर ललवानी ने नामांकन भरा था तो बड़े चेहरे वहां पे मौजूद थे, मुख्यमंत्री मोहन यादव भी वहां मौजूद थे। दूसरा डर जो मैंने आपको बताया वो बगावत का दिखाया गया। तीसरा डर जो आरोप लगा रही है कांग्रेस वो ये कि आरोप, ये डर दिखाया गया कि आपके खिलाफ कई पुराने मुकदमे दर्ज है, उन पे धाराएं बढ़ गई हैं, धाराओं के बढ़ने की वजह से akshay kanti bam की परेशानी, मुश्किलें जो है वो बढ़ सकती है और ऐसे में उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, ये डर भी दिखाया गया उन्हें। ये डर दिखाने के साथ ही पिछले दो दिनों से akshay kanti bam जो है वो इस आ, काट में लगे हुए थे कि आखिर कैसे बिना किसी बड़े नुकसान के वो अपना नामांकन वापस ले ले। आज वो बकायदा रमेश मेंदोला के साथ पहुंचे, विधायक है BJP के। जाना उन्हें kailashvijayvargiya के साथ था, लेकिन प्लान में बदलाव किया गया। kailashvijayvargiya के साथ जाते तो आग में जंगल, जंगल में आग की तरह खबर फैलती, काफी कुछ बातें हो सकती थी, लेकिन चुपचाप रमेश मेंदोला के साथ वो जाते हैं, नामांकन फॉर्म अपना वापस लेते हैं। इसके साथ ही इंदौर लोकसभा सीट से कुल तीन लोग आज अपना नामांकन वापस लेते हैं, नाम वापस लेने की तिथि तक। और इंदौर में अब कुल मिलाकर के BJP के अलावा अब कोई ऐसा दूसरा बड़ा राजनीतिक दल सामने नहीं है जो कि BJP को वहां कड़ी टक्कर दे पाए। ऐसे में सूरत और खजुराहो के बाद BJP के लिए एक और सीट एक तरीके से झोली में जा चुकी है। चुनाव तो यहां होगा, लेकिन अब शंकर ललवानी के सामने कोई बड़ी चुनौती नहीं होगी। कांग्रेस का अब वहां से सुपड़ा साफ हो चुका है, तो ऐसे में ले दे करके कांग्रेस या फिर इंडिया गठबंधन के पास यही विकल्प बचता है कि वो किसी अन्य प्रत्याशी को अपना समर्थन दे, जैसे कि उन्होंने खजुराहो लोकसभा सीट पे दिया था। खजुराहो लोकसभा सीट से इंडिया गठबंधन ने ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के आरबी प्रजापति को अपना समर्थन दिया, जो कि प्रदेश अध्यक्ष और BJP के उम्मीदवार वर्तमान सांसद वीडी शर्मा के सामने चुनाव में खड़े हुए। इसी तरीके से इंदौर में भी कांग्रेस या फिर इंडिया गठबंधन के सामने विकल्प बचेगा, सीमित विकल्प है, लेकिन अब ये सीट भी एक तरीके से BJP के खाते में जाते हुए दिख रही है, जिस तरीके से तमाम सियासी समीकरण अब वहां बन चुके हैं। दूसरी तरफ इस बात की भी चर्चा हो रही है कि akshay kanti bam जो है वो अगर डर गए थे तो फिर उन्होंने इसकी जानकारी आलाकमान को क्यों नहीं दी। कांग्रेस की तरफ से तो जमकर हमला हो रहा है, कांग्रेस ने तो साफ कर दिया है कि akshay kanti bam जो है वो बिक गए हैं, उनको खरीदा गया है, दूसरी तरफ कांग्रेस के दूसरे नेता कह रहे हैं कि उन्हें डर दिखा करके एक तरीके से भाजपा में शामिल करवाया गया है। तमाम तरीके के आरोप हैं जो कांग्रेस हर बार लगाती है, लेकिन सवाल यह है कि आखिरकार कांग्रेस में इतना बड़ा जो पलायन इस वक्त शुरू हुआ है लोकसभा चुनाव से ठीक पहले, वो कहीं ना कहीं इस लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को एक मनोवैज्ञानिक रूप से चोट जरूर देगा। देखना यह है कि इस चोट से कांग्रेस उबर पाती है या नहीं। इसके आसार बेहद कम है, क्योंकि विधानसभा चुनाव में इस करारी हार के बाद भी कांग्रेस लोकसभा चुनाव में बहुत अच्छे तरीके से प्रदर्शन कर दे, इसकी उम्मीद मध्य प्रदेश में तो ना के बराबर दिख रही है, जहां लाखों कांग्रेस कार्यकर्ता ब्लॉक स्तर से लेकर के पूर्व विधायक और वर्तमान विधायक तक कांग्रेस छोड़ के भाजपा में जा चुके हैं। यहां कांग्रेस लोकसभा चुनाव में BJP के सबसे मजबूत माने जाने वाले संगठन के देश भर में बहुत अच्छा मुकाबला कर पाएगी और उसे टक्कर दे पाएगी, इसकी उम्मीद कम ही है।